Hello friends, welcome to our channel. पिछले वीडियो में हम केबल कनेक्शन के बारे में देखे थे, जो कि वायर कनेक्शन के एक पार्ट होता है। आज हम वायर कनेक्शन के और एक पार्ट के बारे में देखेंगे जिसका नाम है डीएसएल। डीएसएल का मतलब क्या है? Digital subscriber line connection, digital subscriber line. Okay, तो आइए इसके बारे में शॉर्ट नोट देखते हैं कि हम इसको कैसे लिखते हैं, लिखेंगे एग्जाम में। ओके, पहला पॉइंट देखते हैं। DSL also provide very fast internet access over the wires of local telephone network. Local telephone जो नेटवर्क हमारा होता है उसमें से फास्ट इंटरनेट एक्सेस करने के लिए डीएसएल को यूज किया जाता है। ओके, दूसरा पॉइंट देखते हैं। It uses traditional telephone lines. Traditional telephone lines मतलब क्या है? जो हमारा टेलीफोन का केबल जो ज़मीन के अंदर जाता है ना, वही है traditional telephone line for data transfer. Data transfer करने के लिए वो टेलीफोन लाइन को यूज करता है। इन होम एंड ऑफिस, ये कहाँ कहाँ यूज होता है? होम को यूज होता है, ऑफिस, स्कूल, कॉलेज, ऐसे टाइप के जगह पे यूज होता है। Okay, it provide data transfer rate up to eight M B P S. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, एट एम बी पी एस। कितना M B P S D S L में नेटवर्क का स्पीड होता है? एग्जाम में शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। मैं बताते जा रहा हूँ, जिधर जिधर शॉर्ट क्वेश्चन वाला क्वेश्चन होगा मैं उधर भी नोटिस करते जाऊँगा। ओके, आप अच्छे से याद रख लेना, एट एम बी पी एस चलता है डी एस एल में ट्रांस डाटा ट्रांसफर रेट। और एक पॉइंट के बारे में देखते हैं, the speed depends on the distance of our house from the I P exchange. Network का जो स्पीड होता है, डाटा ट्रांसफर रेट का जो स्पीड होता है वो डिपेंड करता है डिस्टेंस पर। मतलब जितना डिस्टेंस बढ़ता जाएगा उतना ही नेटवर्क का स्पीड घटता जाएगा, मतलब स्लो होता जाएगा। ओके, आईपी एक्सचेंज मतलब क्या है? जो इंटरनेट प्रोवाइडर जो होता है आपका, एयरटेल हो गया, बीएसएनएल हो गया, ऐसा उसका एक्सचेंज जो होता है, मतलब उसका ऑफिस जो होता है जहाँ से इंटरनेट का फ्लो होता है आपके घर को, उसी को बोलते हैं आईपी एक्सचेंज। अगर आईपी एक्सचेंज आपके घर से दूर होगा तो स्लो नेटवर्क स्पीड आएगा, अगर पास में होगा तो तेज़ी से network speed, data transfer rate speed होगा। Okay, the ideal distance should be less than two kilometre. Two kilometre मतलब आइडियल डिस्टेंस, मतलब जो कम से कम टू किलोमीटर अगर डिस्टेंस होगा तो आपके घर से आईपी एक्सचेंज का तो डेटा ट्रांसफर रेट स्पीड होगा। Okay, eight M B P S जो टॉप स्पीड होता है स्पीड होगा। अगर और ज़्यादा दूर होगा तो स्लो होगा। But speed should be best when the distance is one kilometre. जब आईपी एक्सचेंज का डिस्टेंस आपके घर से एक किलोमीटर सिर्फ दूर होगा तभी मतलब डाटा ट्रांसफर पूरे के पूरे टॉप स्पीड में चलेगा, एट एम बी पी एस पूरे के पूरे चलेगा। नहीं तो एट से थोड़ा नीचे आ जाएगा, सेवन आ जाएगा या सिक्स आ जाएगा या फाइव आ जाएगा। और अगर और भी डिस्टेंस मतलब इंक्रीज हुआ तो ये फोर या टू थ्री ऐसा भी आएगा, आ सकता है। ओके, अगर अगर आपको समझ आ रहा है तो नीचे कमेंट करके लिख देना कि ये नाइस वीडियो है। अगर कुछ भी समझ नहीं आ, आ रहा है तो मेरे को नीचे कमेंट कर देना और मैं उसके बारे में और एक बार आपको रिप्लाई कर दूंगा, नहीं तो और एक वीडियो में मैं बता दूंगा अगर आपको चाहिए तो। ये सिर्फ शॉर्ट नोट है, शॉर्ट नोट की तरह ही लिखना चाहिए, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ शॉर्ट शॉर्ट मतलब तीन या चार मार्क जैसा आ जाएगा उसी टाइप के लिखना है। और डीएसएल का भी एक मतलब डिवीज़न होता है, मतलब डीएसएल कितने टाइप के होते हैं। There are different types of DSL connections, that is A DSL, S DSL. Okay, इनके बारे में हम उसके बाद वाले वीडियो में डिस्कशन करेंगे। आपको पता ही होगा कि मैं बोला था कि ये एक लॉन्ग क्वेश्चन का एक पार्ट होता है। ओके, इस ये जो भी एक पार्ट होता है लॉन्ग क्वेश्चन का पार्ट होता है। अगर आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लेना, समझ आ जाएगा आपको कि कैसे एक लॉन्ग क्वेश्चन का पार्ट होता है। और उसी लॉन्ग क्वेश्चन के एक पार्ट पार्ट भी एक एक थ्री मार्क या फोर मार्क आता है और शॉर्ट क्वेश्चन में भी आता है। ओके, ये जो टू टाइप्स के मैंने बताए डीएसएल होता है, ए डीएसएल और एस डीएसएल, ये हम इसके बाद वाले वीडियो में अच्छे से कवर करेंगे। अब बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव मतलब शॉर्ट इन्फॉर्मेटिव शॉर्ट नोट और एग्जाम बेस्ड शॉर्ट नोट पाने के लिए। Thank you.